हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नूपुर मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे कि अगर आप पॉजिटिव हो गए हैं, कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं, तो उस फेज़ को कैसे पहचानें कि कौन सा माइल्ड फेज़ है और कौन सा डेंजरस फे, फेज़ है, क्योंकि ये कोविड दो फेज़ में बटा हुआ है। एक तो फर्स्ट डे से लेके सिक्स डे या फाइव डे का जो एक पीरियड होती है, और एक सिक्स डे से लेके बारह दिन का जो स्टेज है। तो जो ए वन फर्स्ट डे से लेके जो फिफ्थ डे का है, ये इतना डरने वाली स्टेज नहीं है, ये फर्स्ट फेज़ है। ये फेज़ में हम माइल्ड फेज़ में ही होती है, माइल्ड फेज़ इसमें। लेकिन जो सेकंड फेज़ होती है वो बहुत डेंजरस फेज़ होती है, और वो सिक्स टू सेवन डेज़ का जो फेज़ है वो बहुत डेंजरस फेज़ है। अगर आप ये अपना डेंजरस फेज़ को आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आपका लंग इफेक्ट नहीं होगा और ऑक्सीजन लेवल भी कम नहीं होगा। इसे आप अपने आप को अच्छे से सुरक्षित रख सकते हैं। माइल्ड में ही जो माइल्ड के जो सिम्टम्स होते हैं, जो वन से लेके फाइव डेज़ में जो सिम्टम्स होते हैं वो बॉडी एक होगा, एक फीवर होगा, थोड़ा सर्दी जुकाम होंगे और टेस्ट चले जाना, स्मेल का चले जाना, ये सब सिम्टम्स उस समय डेवलप होते हैं। उसके बाद देखा जाता है कि जब आप नॉर्मल दवाइयाँ लेते हैं और अपना अच्छे से डाइट लेते हैं, अच्छे से नींद लेते हैं, तो पॉजिटिव मन में पॉजिटिव सोचते रहते हैं, तो धीरे धीरे आपका ये ठीक होने लगता है और फोर्टीन डेज़ तक आप होम आइसोलेशन में रह के अपने आप को फिर से नॉर्मल लाइफ में ले आ सकते हैं। लेकिन सिक्स डेज़ में कई बार हम देखते हैं कि सिक्स डेज़ तक फीवर कम नहीं होता है और उस समय आपका लंग इफ़ेक्ट करने लगता है। उस समय अगर फीवर भी रहती है तो उस समय आपको चाहिए कि एक CT scan करा लेना, और अगर CT scan में आपका स्कोर सेवन रहता है तो आप माइल्ड में है, मतलब आप मन में ये ज़रूर सोच सकते हैं कि आपका जो डिजीज़ का प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट नहीं करेगा, ये धीरे धीरे आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर स्कोर 18 से ज़्यादा होता है तो मतलब आपको डरने की बात है। आपका उस समय ये हो सकता है कि शायद आपका लंग इफ़ेक्ट कर गया है। तो ये एक इसी समय आपको अपने जो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या आपको एक बार हॉस्पिटल में एडमिट होने की, हो सकता है कि एडमिट होना पड़े। तो इसीलिए जिस आप physician के अंडर में हैं उनसे ज़रूर एक बार कांटेक्ट करें, उनको अपनी सारी परेशानियां बताएं और डॉक्टर ज़रूर आपको CT Scan करने के बोलेंगे तो आपको CT Scan एक बार करा लेना चाहिए। CT Scan कराना और उस समय एक ये भी ज़रूरी होता है कि जो टेस्ट कंप्लीट ब्लड काउंट का भी एक टेस्ट करा लेना चाहिए। इससे ये होगा कि आपका लंग्स कितना इफ़ेक्ट हुआ है पता चल जाएगा, कहीं आपका लंग्स में क्लॉट तो नहीं हो रहा है, ब्लड में कहीं थक्के तो नहीं हो रहे हैं, ब्लड में क्लॉट तो नहीं जम रहा है, ये जानकारी आपको मिल जाएगा इस ये टेस्ट कराने से। तो इससे क्या होता है ना कि आप कई बार अपने घर पे भी रह के अपना ऑक्सीजन का सैचुरेशन को पता कर सकते हैं। और हम लोग सबसे बड़ी गलती क्या कर रहे हैं कि फाइव डेज़ के बाद अगर हमारा फीवर कम हो गया है, थोड़ा सा सर्दी जुकाम कम हो गया है, तो हम अपना ऑक्सीजन लेवल लेना छोड़ देते हैं, ऑक्सीजन का सैचुरेशन देखना छोड़ देते हैं कि क्या, अब हम सोचते हैं कि ठीक है कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपको थोड़ा भी फीवर है, थोड़ा सर्दी जुकाम है, तो सिक्स डेज से लेके seven day, eight day, nine day यहाँ तक आपको ज़रूर देखना चाहिए। हर तीन तीन घंटे के अंतराल में आपका ब्लड में ऑक्सीजन सैचुरेशन को देखना चाहिए, अपना बॉडी का ऑक्सीजन सैचुरेशन देखना चाहिए कि कितना आ रहा है। ये आप अपना एक तो जो आपका ऑक्सीमीटर है उसके माध्यम से देख सकते हैं, आप अपना जो सिक्स मिनट्स का वॉक टेस्ट उसमें भी आपको पता चलेगा कि आप थोड़ा नॉर्मल बैठे, बैठ के उठ के सिक्स मिनट तक आप वॉक कर लिए। वॉक करने के बाद फिर से एक बार आप टेस्ट कराइए, देखिए कि आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन कितना आ रहा है। अगर 90 से नीचे, मतलब अगर 5% नीचे चला गया है, जो आपका जब आप बैठे हुए थे तब का ऑक्सीजन जो आपने सैचुरेशन लिया था वो, और जब आपका चलने के बाद का अगर 5% कम होता है, मीन्स आपको एक अलार्म वाली बात है कि वहाँ आपको सावधान होने की ज़रूरत है। तो इस तरह से आप अपना ऑक्सीजन लेवल को चेक कर सकते हैं। और वही मैं कह रही हूँ कि अगर सिक्स डेज़ तक आपका फीवर कम नहीं हुआ है, जुकाम सर्दी है, कई बार हम देख रहे हैं कि जब फिफ्थ डे तक कोई फीवर कम हो गया है, फीवर नहीं आ रहा है, अचानक से सिक्स डे को फीवर 102 के आसपास हो जा रहा है, तो उस समय आप ज़रूर एक बार अपना CT Scan कराएं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके CT Scan करा लें।
और जब आप कोविड टेस्ट करने जाते हैं तो आ, उसका RTPCR तो लेना बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन 14 डेज़ बाद फिर आपका RTPCR कराने की इतनी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि कई बार होता है कि जब हम RTPCR 14 डेज़ बाद कराने जाते हैं या 21 डेज़ बाद कराने जाते हैं तो हम पॉजिटिव आ, आ, आ जाता है रिपोर्ट में, क्योंकि आपका ये जो डेड सेल, उसका जो वायरस का जो डेड सेल है वो आपके बॉडी में रहता है और कई बार उसके कारण से हमारा रिपोर्ट पॉजिटिव दिखाता है। तो इसीलिए आपको कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर माइल्ड में थे, घर में होम आइसोलेशन में थे, तो धीरे धीरे आप फोर्टीन डेज़ तो आपको होम आइसोलेशन रहना ही है। उसके बाद भी आप अगर पब्लिक के बीच में आते हैं तो पूरी प्रिकॉशन के साथ आना है, डिस्टेंस मेंटेन करना है, मास्क पहनना है। इस तरह से आप अगर अपना थोड़ी सी सावधानी बरत लेंगे तो मुझे लगता है कि आपको ऑक्सीजन लेवल कम नहीं होगी और आपको ऑक्सीजन की वजह से जो आजकल बहुत ज़्यादा परेशानी देखने को मिलती है वो नहीं हो पाएगा। तो मैं आशा करती हूँ कि मैं थोड़ी सी जो आपको जानकारी आज दे पाई हूँ वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। तो मैं आशा करूँगी कि आप लोग अपने फ्रेंड फैमिली में भी ये शेयर करें। तो चलिए आज यहीं तक, फिर नेक्स्ट वीक में मिलेंगे, तब तक बाय।